सालों पहले की बात है जब राजा एक दूसरे को पैगाम के साथ कुछ पहलिया भी भीजा करते थे ऐसे ही किसी एक राजा का दूद सर्जियों के मौसम में एक दिन मुगल सामराजी के बाश्शाह अक्बर के दर्वाद में पहुचा मैं अपने साथ पहली के रूप में पिंजरे में क्याद एक नकली शेर को लेकर गया था राजा ने पहली के साथ एक पैगाम भी बेजा था अब पैगाम में लिखा था कि क्या मुगल राजी में कोई ऐसा बुद्धिमान है जो पिंजरे और शेर को छुए बिना शेर को बाहर निकाल सके अब मुगल समराट अकबर सोच में पड़ गए कि आखे शेर और पिंजरे को हाथ लगाए बिना भला शेर को कैसे बाहर निकाला जा सकता है पहेली के साथ बेजे गए पैगाम में यह भी साफ लिखा था कि पिंजरे से शेर को बाहर निकालने के लिए एक व्यक्ति को एक ही बार का मौका मिलेगा इससे अकबर काफी परिशान होगे उन्हें लगा कि यह तो बहुत मुश्किल है और अगर शेर को पिंजरे से बाहर नहीं निकाल पाए तो मुगल सामराजे की काफी बदनामी भी होगी यह सब सोचते सोचते उन्हें ने दर्बार में मौजूद सभी की तरफ देखा और देखते वे पूछा कि कोई है जो इस फैली को सुल्जा सके लेकिन हर कोई इसी सोच में डूबा था कि आखिर यह संभव कैसे हो सकता है अब अकबर के पूछने पर जब किसी ने जवाब नहीं दिया तो उन्हें अपने वजीर वीरवल की याद आने लगी जो सभा में मौजूद ही नहीं थे उन्होंने तुरंट दर्बार को भीच कर वीरवल को दर्बार में हाजर होने का आदेश दिया लेकिन अफसोस वीरवल किसी सरकारी काम से राज्य से बाहर गए हुए थे फिर क्या था रात भर अकबर इसी सोच में डूबे रहे कि आखिर पहली को कैसे सुल जाये जाए दूसरे दिन फिर दर्बार लगा लेकिन वीरवल की कुरसी खाली देखकर अकबर उदास हो गए बाशा ने एक बार फिर दर्बारियों से पूछा क्या किसी के पास इस शेर को पिंजरे से बाहर निकालने की कोई तर्कीब है तभी इतने में एक दर्बार अकबर के सामने आया और उसने शेर को पिंजरे से निकालने की कोशिश की लेकिन वो नाकामयाब रहा दूसरे दर्बार ने पहली को सुल जाने के लिए एक जादुगर को बुलवाया लेकिन वो भी विपल रहा अब कोशिश करते करते शाम होने को आई तभी बीरबल दरबार में पहुच गए अकबर को परिशान देखकर बीरबल ने पूचा क्या बात है समराथ आप इतने परिशान क्यों है बाशान ने तुरंत शेर से जुड़ी पहेली के बारे में बीरबल को सब कुछ बता दिया फिर अकबर ने बीरबल से पूचा क्या तुम इस शेर को पिंजरे से बाहर निकाल सकते हो बीरबल ने का हाँ मैं कोशिश कर सकता हूँ अकबर बहुत खुश हुए क्योंकि मुगल सामराज्य में बीरबल के जैसा बुद्धिमान और चतोर दूसरा कोई भी नहीं था शेर को पिंजरे से बाहर निकालने के लिए बीरबल ने अकबर से कहा कि उन्हें दो सुलकती हुई लोहे की छड़ वो सरीय की अवशकता है शहिंशा ने तुरंत इसकी विवस्ता करने को कहा जैसे ही बीरबल को लोहे की छड़ मिली तो उन्होंने पिंजरे को छुए बिना छड़ को अंदर पहुचा कर उसे नकली शेर पर रख दिया अब शेर लोहे की गर्म छड़ के इस पर्ष में आते ही पिघलने लग गया क्योंकि वो मोम का शेर था देखते ही देखते पूरा शेर मोम के रूप में पिंजरे से बाहर निकल गया फिर बीरबल की इस अकलमंदी पर अकबर बहुत प्रसन हुई उन्होंने बीरबल से पूछा अरे आखिर तुम्हें क्या से पता चला कि यह पिंजरे के अंदर मोम का शेर क्या दै बीरबल ने बड़ी ही नमरता से जवाब दिया हुजूर बस शेर को गौर से देखने की जरूरत थी क्योंकि मैंने जब पहली के बारे में जानने के बाद उसे गौर से देखा तो लगा कि यह मोम का शेर हो सकता है साथ ही राजा ने यह भी नहीं बताया था कि शेर को कैसे बाहर निकालना है तो मैंने उसे पिगला कर बाहर निकाल दिया फिर क्या दरवार में बीरबल की जय जयकार होने लगी उधर पहेली लेकर अकबर के दर्वार में पहुचा राजदूत अपने राजजी वापस लोट गया और वीरबल के इस कार्मनामे के बारे में राजा को वताया कहा जाता है कि उस दिन के बाद से राजा ने ऐसी पहेली भेजनी ही छोड़ दी तो देखा जाये तो अकलमंदी से सब कुछ संभव है क्योंकि हर जगा बल नहीं बलकि बुद्धी का प्रियोग किया जाना चाहिए दिमाग से हर समस्या का समधान हो सकता है